नमस्ते, मैं आरती Khabar Lahariya से। आइए आज 19 दिसंबर 2018 की दिन भर की मुख्य खबरें सुनते हैं। जिला वाराणसी गांव के खावपुर में मंदिर निर्माण को लेकर हुआ विवाद। ग्रामीण लोग भारी संख्या में विरोध जताया। वाराणसी जैतपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत देर रात में श्री राम ज्वेलरी की दुकान में दीवार में छेद लगाकर चोरों ने लाखों का माल किया पार। महोबा जिले के अंबेडकर पार्क में समाजवादी के कार्यकर्ता एकत्रित होकर सरकार के खिलाफ किया जमकर नारेबाजी और धरना प्रदर्शन। छतरपुर जिले में कमलनाथ जी के एमपी के मुख्यमंत्री बनने पर कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने छात्रसाल चौराहे पर पटाखों के साथ खुशियां मनाई। गुजरात में हुई पैंसठ लाख की डकैती के मामले में गुजरात क्राइम ब्रांच पहुंची अयोध्या। नई दिल्ली में आने वाले अंतरिम बजट में मोदी सरकार देश के लोगों को बड़ा तोहफा देने जा रहे हैं। माना जा रहा है कि फरवरी में अंतरिम बजट के दौरान वित्त मंत्री अरुण जेटली एक अनु एक अनूठी घोषणा करने जा रहे हैं। ये यूबीआई यानी यूनिवर्सल बेसिक इनकम, जिसके तहत परिवार के हर सदस्य के खाते में एक निश्चित रकम डाली जाएगी। चेन्नई में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री जे जयललिता के निधन के दो साल बाद अपोलो अस्पताल द्वारा उनके 75 दिन तक चले उपचार का पूरा बिल मंगलवार को जस्टिस अरुमुगसामी आयोग के समक्ष पेश किया गया। कर्नाटक के विधानसभा के भीतर सदन की कार्यवाही के दौरान बीएसपी के विधायक एन महेश अपने मोबाइल पर लड़कियों की तस्वीर देख रहे थे। यह हरकतें उनकी कैमरे पर कैद हो गई, जिसके बाद बीएसपी विधायक को सफाई पेश करनी। बिग बॉस 12 खत्म होने में दो हफ्ते रह गए हैं और सलमान खान भी घर के सदस्यों को इशारा दे चुके हैं कि वे अपने इमेज पर काम करना शुरू कर दें। पाकिस्तान गधों की तादाद के हवाले से तीसरा बड़ा देश बन चुका है। गधों को बीमारी से महफूज रखने के लिए प्रशासन ने गधों का अस्पताल भी बनाया है। तो ये थी दिन भर की मुख्य खबरें। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल पर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। तो कल फिर मिलते हैं इसी समय, तब तक के लिए नमस्कार।